हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे Facebook Par Photo Lock Kaise Kare. हाँ दोस्तों, आप Facebook पर बड़ी आसानी से अपने फ़ोटोज़ को लॉक कर सकते हो। वो कैसे करते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक मेरी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद ऑल के बटन पर क्लिक कर दीजिए। आइए फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले हम लोग Facebook को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने Facebook को ओपन कर लिया है। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर Facebook पर आप कई सारे फ़ोटोज़ को अपलोड करते हो। अब आप इस फोटो को लॉक करना चाहते हो तो वो कैसे लॉक करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों, उसके लिए आपको यहाँ पर जो थ्री हॉरिजॉन्टल लाइन दिख रही है उस पर आपको टैप करना है। जैसे ही आप टैप करोगे, यहाँ पर आपकी जो आपका यूज़र नेम है वो यहाँ पर ऊपर आ जाएगा, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो आपकी प्रोफाइल यहाँ पर आ जाएगी। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आपने जितने भी यहाँ पर फ़ोटोज़ अपलोड किए हैं वो सारे फ़ोटोज़ यहाँ पर शो होने लगेंगे। तो यहाँ पर मैं फ़ोटोज़ वाले सेक्शन में चले जाता हूँ और यहाँ पर मैं अपलोड्स में आ जाता हूँ। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पर जितने भी फ़ोटोज़ अपलोड किए हैं वो सारे फ़ोटोज़ यहाँ पर आ चुके हैं, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। अब दोस्तों, मुझे इन फोटो को लॉक करना है, यानी कि कुछ कुछ फ़ोटो को मुझे लॉक करना है या तो फिर सारे फ़ोटो को लॉक करना है, तो कैसे करेंगे। तो दोस्तों, जैसे कि मैं मान लीजिए मैं इस फोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब दोस्तों, मुझे इस फोटो को लॉक करना है, तो यहाँ पर आपको थ्री डॉट दिख रहे होंगे, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। मैं आपको बता दूं, यहाँ पर ये जो थ्री डॉट दिख रहे हैं उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे दोस्तों, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं एडिट पोस्ट प्राइवेसी, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, who can see your post, यानी कि कौन-कौन लोग आपकी पोस्ट को देखेगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो। आप यहाँ पर पब्लिक तो आपको करना नहीं है। यहाँ पर मैंने सिर्फ फ्रेंड टिक किया हुआ है, यानी कि मेरे जितने फ्रेंड्स हैं सिर्फ वही लोग मेरे फ़ोटोज़ को देख पाएंगे। तो आपको क्या करना है, अगर आपको इस फोटो को लॉक करना है तो ओनली मी के यहाँ पर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, यानी कि ये फ़ोटो को आपके अलावा कोई भी नहीं देख पाएगा। यहाँ पर ओनली मी पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका ये फ़ोटो सिर्फ आपको ही दिखेगा, किसी और को नहीं दिखेगा। अगर दोस्तों आप अपने सारे फ़ोटोज़ को लॉक करना चाहते हो तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, आपको फ्रेंड्स पर क्लिक कर देना है, यानी कि आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं सिर्फ वही लोग आपके फ़ोटोज़ को देख पाएंगे, यानी कि कोई और भी पर्सन आपके फ़ोटोज़ को नहीं देख पाएगा। अगर आप यहाँ पर ये फ्रेंड्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो सिर्फ आपके जो Facebook के फ्रेंड है वही आपके फ़ोटोज़ को देख पाएगा। अगर दोस्तों यहाँ पर आप इस फोटो को लॉक कर देते हो और ओनली मी पर क्लिक कर देते हो तो ये फ़ोटो आपके फ्रेंड भी नहीं देख पाएंगे, सिर्फ आप ही देख पाओगे। तो इसके लिए यहाँ पर आपको इस प्रकार ओनली मी करके सेटिंग चेंज कर देना है। उसके बाद यहाँ पर हम लोग बैक आ जाते हैं, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एडिट पोस्ट प्राइवेसी में जाकर यहाँ से आप चेंज कर सकते हो। फ्रेंड एक्सेप्ट यानी कि इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पर आप लोग अपनी फ्रेंड लिस्ट बना सकते हो और फिर वही लोग आपकी फ़ोटोज़ को देख पाएगा और कोई नहीं देख पाएगा, वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। यानी कि कौन-कौन लोग देख पाएगा और कौन-कौन लोग नहीं देख पाएगा वो आप वहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। फ्रेंड्स उसके बाद आपको यहाँ पर मैं बता दूँ, यहाँ पर मैं बैक आ जाता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आपको इस वाली जो आपकी प्रोफाइल है उसको आपको लॉक करना है, यानी कि प्राइवेट करना है। आपकी जो फेसबुक की प्रोफाइल है वो आपकी प्राइवेट करना है। तो वो कैसे करेंगे, तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। तो उसके लिए आपको यहाँ पर बैक आ जाना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको प्रोफाइल लॉक का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर आपको प्रोफाइल लॉकिंग पे ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे, यहाँ पर lock your profile, make your photos and post more private in one step, यानी कि आप जैसे ही लॉक योर प्रोफाइल पर क्लिक करोगे तो आपकी सारी प्रोफाइल यहाँ पर लॉक हो जाएगी, यानी कि आपके जो फ्रेंड्स है वही फ़ोटोज़ को, पोस्ट को एंड स्टोरीज़ को देख पाएंगे, कोई और पीपल आपके फुल साइज फ़ोटो को नहीं देख पाएगा। यानी कि इस प्रकार आप अपनी प्रोफाइल को लॉक कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लॉक योर प्रोफाइल पर क्लिक करोगे तो आपकी प्रोफाइल लॉक हो जाएगी और वहाँ पर आप अपने फ़ोटोज़ को लॉक करना चाहते हो तो वहाँ से आप लॉक भी कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको हर मतलब सारे फ़ोटोज़ को लॉक करना है तो सारे फ़ोटोज़ पर जाकर आपको ओनली मी करके सेटिंग चेंज करना होगा और यहाँ से आपको सारी अपनी फेसबुक की प्रोफाइल लॉक कर सकते हो। तो इस प्रकार आप अपने फेसबुक में सेटिंग चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं हमारे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।